कभी हसाए कभी रूलाए तेरा मेरा साथ इस रिष्टे को और भी खुबसूरत बनाए नमस्कार आदा आप सस्रियकार मैं हूं आपकी होस्ट और दोस्त जोती और स्वागत है आप सभी का हमारे आज की स्पेशल एपिसोड वेलेंटाइन डे स्पेशल में हम कैसे अपने रिष्टों को मजबूर बनाए कैसे अपने रिष्टों को खुबसूरत बनाए आज इस विशे पर चर्चा करेंगे और आपकी रिष्टों को मजबूरत बनाने के लिए और उनमें खुबसूर लाने के लिए इस वक्त हमारे साथ स्टूडियों में मौझूद है ब्यूटिफुल कपल रिलेशन्शिप कोचिस हितेश सर और शुभांगी मैं चलिए सबसे पहले मिलकर सरका और मैं का स्वागत करते हैं सरना आप दोनका बहुत स्वागत करूंगी कारेकर में थांक यू था अगर आपके मन में कोई भी सवाल है अपने रिष्टे को लेकर और आप उसका जवाब पाना चाहते हैं तो आपको कुछ नहीं करना फोन उठाए नंबर घुमाएं बात करें और देखें कि किस तरह से आपके रिष्टों में मजबूती आती है तो चलिए चर्चक आज होता है वह होता है ट्रस्ट लेकिन अगर आज के समय की बात की जाए तो सबसे ज़्यादा जो प्रॉब्लम होती है वह ट्रस्ट की ही होती है तो मैं चाहूंगी कि आप हमारे दर्शकों को बताएं कि कैसे एक रिष्टे को हम मजबूत कर सकते हैं कैसे हमें अपने पार्टन कि हम अपना किसी व्यक्ति पर भरोसा नहीं बना पाते हैं तो अगर इसकी जड़ पर जाएं तो हो सकता है कि अगर हमारी लाइफ में ऐसे कोई इंसीडेंट्स रहे हो जहां पे हमारा भरोसा तूटा हो या हम भरोसा रखने के लिए प्रिपेर ना किये गये हो जैसे कि हम ब बच्पन में जब बड़े होते हैं दीरे दीरे बड़े होते हैं तो हमारी लाइफ में अगर ऐसी कोई सिच्वेशन हो जाएं जहां पे हमारा भरोसा तूटा हो या हमें भरोसा रखने के लिए प्रिपेर ही ना किया गया हो यानि कि हमारी परवरिश ही इसी तरीके से हुई हो कि हम किसी पर भरोसा रखने के लिए तयार ना हुए हो तो एक तो रीजन सबसे इंपॉर्टन रीजन ये है कि हमारा जो बच्चपन में कैसा हमारा ट्रस्ट के साथ रिष्टा रहा क्या हम किसी पर ट्रस्ट कर पाए या हमारा ट्रस्ट रखा हमने जैसे कि अगर मैं आपको से preparation करता है अच्छे से अंक लेता है और marks भी आ जाते हैं पर parents अपने दिये गए promise को पूरा नहीं कर पाते हैं तो होता क्या है बच्चे का कहीं न कहीं trust factor जो होता है parents के ओपर वो तूट जाता है इस तरह से क्या होगा आगे भी अगर उसकी life में कोई situation आती है जहां पे जो कहा गया वो पूरा नहीं किया गया जो भी promise करा गया वो पूरा नहीं किया गया तो दीरे-दीरे जो trust का उसका stump है वो दीरे-दीरे कहीं न कहीं weak पढ़ने लगता है फिर क्योंकि हमारी बच्चपन की अवस्ता हमारे adult की अवस्ता को बहुत deeply impact करती है हम चाहे ही 20-30-40 साल के हो पर जो हमारे बच्चपन के कहीं न कहीं incidents होते हैं जो हमारी belief system होता है वो कहीं न कहीं बहुत दूर तक हमारे साथ चलता है और ऐसा बच्चा जब प्रॉड बनेगा adult stage में जाएगा उसको दूसरों पर trust अकने के लिए कहीं न कहीं दिक्कत होगी वो दूसरों के चीजों के अंदर कहीं न कहीं शंका करेगा और देखेगा कि अगर ये व्यक्ती मुझसे बड़ा हसके बात कर रहा है या यूनो मेरे से बड़े प्यार से मेरे पास आ रहा है तो इसका कोई मतलब है उसपर वो शंका करेगा उसपर trust नहीं कर पाएगा तो सबसे बड़ी चीज ये दूसरा हमारे पास अगर लाइफ में rejection के experiences रहे हो हमने बहुत rejection experience करी हो तो आगे जाकर क्या होता है हम rejection ना लेने की बजाए हम trust ना करना पसंद करते हैं कि हम trust ना करें भरोसा ना करें क्योंकि अगर मैंने किसी चीज़ पर भरोसा किया और फिर से मुझे rejection मिला तो मै फिर सहन नहीं कर पाऊँगा और abandonment हम कह सकते हैं कि अगर बच्पन में आप अकेले पड़ गए हो या life में कोई ऐसी situation हुई हो जहां पे आपको बिल्कुल खुद में अकेला महसूस हुआ हो और जब हम अकेले होते हैं तो क्या होता है दोस्तो हमारे अंदर unsafe की feeling आती है तो बड़े होकर हम फिर से किसी पर trust नहीं करते हैं क्योंकि हम unsafe feeling को बार बार अपनी life में experience नहीं करना चाते हैं तो मैं सिर्फ यह कहना चाहूंगा कि अगर आपको आपके रिष्टे में trust करने में दिक्कत हो रही है तो सिर्फ उस जगह पर ना देखें कि मुझे trust issues क्यों आ रह वह तूटा क्योंकि अगर आप उस चीज को डिल करेंगे तब ही आप अपने trust को वापिस से रिगेंड कर सकते हैं जी सर तो trust जो हम करते हैं अपने partner को कहीं न कहीं बच्पन से ही हम चीजों को face करते हैं और इसकी वज़े से adult होकर हम यह समस्यां जो होती है परिशानियां ज जो व्यक्ति है वो ऐसा नहीं है तो जो spiritual person है वो चाहता है कि हम अपने इस रिष्टे को spirituality के साथ चलाएं बहुत अच्छी है लेकिन नहीं चल पाता है ऐसे में वो person जो spiritual है वो क्या कर सकता है तो देखिए जो अध्यात्मिक्ता है हम सोचते है अध्यात्मिक्ता क्या है अध का दूसरा भाग भी है कि हम ज्ञान योग हम सोचते हैं जब ज्ञानी बनते हम विज्डम को लेते हैं तो वो भी अध्यात्म का ही हिस्सा है और तीसरा आता है ध्यान योग कि जब हम ध्यान करते हैं हम उसको अध्यात्मिक्ता सोचते हैं तो यह तीन हम सोचते हैं अध्यात् तो शायद जो आप अध्यात्मिक्ता की परिभाशा सोच रहसे दूसरा जन्वों नहीं कर रहा है पर जरूरी नहीं है कि भी वही करना चाहिए तो हम उसको अपनी तरफ खीचने लगते हैं तो ज़रूरी नहीं है आप उसको खीचिए देखिए अगर आप ध्यान कर रहे हैं आप ध्यान से बाहर जा रहे हैं classes ले रहे हैं सिखा रहे हैं और आपके परिवार वाले ध्यान नहीं कर रहें पर आप सोचेंगे वो ध्यानी नहीं है पर मैं कहूंगी वो ध्यानी है क्योंकि वो आपको रोक नहीं रहे हैं आपको जाने दे रहे हैं तो उनका भी योगदान है आपके ध्यान में, पर हमें लगता है जो ध्यान कर रहा है, वो ही अध्यात्मिक्ता की और है, और दूसरा, अगर आप अध्यात्मिक्ता में हैं, तो आप दूसरे जन को भी स्विकार करेंगे जैसे वो है, आप अपने अक्शन से, अपने कर्मों से उनको प्रेडना देंगे कि उनके अंदर भी वो बदलाव आजाए क्योंकि वो आपको देखेंगे बदलता हुआ कि आपके अंदर बदलाव है डेफिनिटली वो सोचेंगे कि ऐसा क्या है कि जो आपको बदल गए तो मैं भी वो करना चाहूंगी तो वो प्रेढना बनेगा, तो वो अपने आ अध्यात्मिकता में आएंगे, तो आपको खीचने की जरूरत नहीं है किसी को, आप सिरफ अपने पी ध्यान दे, अपना कर्मियों करते रहें, दूसरों को सुश्विकार करें जैसे वो है, तो आपने आप ही वो अध्यात्मिकता कि और आने लगेंगे कि छेममि इक रिष्टे नहुते हैं तो हमें सामने वाले इनसान से बह्त सारी उमीद्य हो जाते हैं वह हमारे लिग ये करेगा हमारे सात रहे का लेकिन हम नहीं सोच पाते हैं कि उसकी एक अपनी जुर्नी है वह एक अपनी प्रेiu से अपनी लाइफ जी रहा है आप उसकी लाइफ में एक पार्ट बने हैं लेकिन आप दोनों की एक डिफरेंट जर्णी है सर इसके साथ मेरा अगला सवाल आप से कई बार देखा जाता है कि दो लोग रिलेशन्शिप में है उसमें से पार्टनर जो है वो अब्यूजिव होता है वो कोई भी हो सकता है लड़का भी हो सकता सम्टाइम्स लड़की भी होती है लेकिन वो केर करता है वो अपनी हर रिस्पॉंस्बिल्टी निभाता है तो ऐसे में क्या उस परसन के साथ रहना सही है इसके बारे में जाना चाहेंगे देखिए अगर ऐसे व्यक्ति जिसका आचरण आप बता रहे हैं अगर हम उसको अच्छे से study करें ऐसे व्यक्ति को study करें तो study करने का मतलब उसकी psychology का समझना तो जिस तरह के आचरंग की आप परिभाशा दे रहे हैं कि व्यक्ति सारा काम तो करता है आपका ध्यान भी रखता है और साथ में अब्यूजिव भी है तो जान जाएए ये लक्षन है possessivity के कि वो व्यक्ति आपको possess करना चाहता है देखिए सीधी सीधी बात है अगर रिष्टे में प्यार है डिस अग्रीमेंट्स हो सकते हैं पर रिष्टे में एब्यूजिव होने की कोई ज़रूरत नहीं है वो अब्यूज किसी भी तरीके का हो सकता है फिजिकल अब्यूज मेंटल अब्यूज कभी एमोशनल अब्यूज ह हम देखते हैं कि कभी-कभी लोग हमें emotionally abuse भी करते हैं कैसे वो हमसे बात करना बंद कर देंगे या हमें किसी और तरीके से पीड़ा पहुचाने की कोशिश करेंगे तो abuse जहां पे जिस किसी भी रिष्टे में आए तो ये देखना चाहिए कि उस व्यक्ति की जो जर्नी रही है psychology रही है वो कैसे वहां तक पहुची है तो इसी लिए इस तरह के व्यक्ति को अपने ऊपर थोड़ा सा ध्यान देना चाहिए देखना चाहिए कि अगर मेरा ऐसा तरीका रहा है ये जो possessivity है ये जो anger issues है मेरे साथ अगर ये मेरे साथ हैं तो definitely आपके कहीं past से आ रहे हैं आपके childhood से आपके साथ चलते आ रहे हैं तो अपने emotions की जिम्मेदारी लें अपनी खुद की responsibility उठाएं क्योंकि जिस रिष्टे में abuse होना शुरू हो जाए तो आप जान जाए ये रिष्टा धीरे-धीरे करते हुए फिर weak पढ़ने लगेगा बाकी रिष्टा सब कुछ absorb कर सकता है हर तना का shock ले सकता है पर abuse के sir मैं आगे चर्चा करेंगे लेकिन कारेकोश में दंशेक हमारे साथे जोड चुके हैं हमसे बात करेंगे değil आ जब हम एक रिष्टे के लिए बाप इसकी घूळ देतें हैं उचे इक इंसान के साथ कर दिए हैं फिर एक जी, तो मैडम, अगर कोई रिष्टा आपको प्रेरिद करता है कि मेरे को पाने के लिए बाकी सब रिष्टों को छोड़ दो, तो कहीं न कहीं हमें थोड़ा वापिस सोचने की आवश्यक्ता है. तो प्रेम की परिभाषा क्या होती है? प्रेम आपको मुक्ति का द्वार दिखाता है प्रेम आपको Freedom देता है आपके WINGS को फैलाता है आपके पंखों को काटता नहीं है तो अगर पती या पतनी आपको कहे कि आप अपने सास ससूर से बात करना बन कर दो या आप अपने पेहर से बात करना बन कर दो इस तरह से अगर कोई रिष्टे में हम जाएंगे तो प्रेम की परिभाशर जो है वो कहीं न कहीं सिमित हो रही है और अगर आप भी इस चीज से इंफ्लूएंस होके कहीं न कहीं अपने आपको उसी दिशा में लेकर जा रहे हैं तो आपको भी काम करना चाहिए क्योंकि रिष्टे तभी मजबूत बनते हैं जैसे ताली दोनों हातों से बज़ती है तो इसलिए रिष्टों को अगर मजबूत करना है तो दोनों हातों से ही मुझे भी काम करना है और मेरे प्रेमी को भी काम करना है तब ही रिष्थे strong बनेंगे और हम रिष्थों का मूझ लोद्देश्च क्या है कि जब दो खुश व्यक्ति एक दूसरे के साथ आते हैं तो संसार में खुशी बाटते हैं अगर आप खुद को का करना बंद करो आप थोड़ा इस पर थोड़ा क्वेश्चन करिए खुद भी सोचिए इस चीज के ओपर तब ही आप इस चीज से आगे बढ़ सकते हैं जी जब कई बार हम रिष्टे में होते हैं तो उसे इंसान के लिए हम पूरी दुनिया को छोड़ने के लिए तयार हो जाते हैं लेकिन थोड़े वक्त बात क्या होता है वही इंसान जो होता है वह हमसे धीरे धीरे दूर हो जाता है कोई भी नया रिष्टा आपको जोड़ना सिखाता है तोड़ना नहीं तो जहां तोड़ना पड़े वो रिष्टा आपके लिए कितना सही है यह आपको खुद सोचना होगा लगताया टेवी स्क्रीन पर नमर फ्लैश हो रहे हैं अगर अपने रिष्टे को लेकर कोई भी सवा आपके मन में है तो आप हमें कॉल कर सकते हैं बात कर सकते हैं और फिर देखें कि बात करने के बाद कैसे आपको आपके रिष्टे के लिए समधान मेंता है सर जैसा कि हम आपर बात कर रहे हैं कि फैमिली को छोड़ देते हैं दोस्तों को छोड़ देते हैं बच्पन की दोस् हो तो देखिए हम कहते तो है दो व्यक्तिआं के बीच में शादी होती है पर एस नहीं होता है दो परिवारों के बीच में शादी होती है कि जब लड़की गहतीए तो उसको एक नए member की तरह दूसरे समाज में लिया जाएगा, दूसरे परिवार में लिया जाएगा अब वो परिवार का हर व्यक्ति अपने उस परिवार का भी कोई custom है, कोई tradition है, कोई values follow की जाती है उनका भी कोई दिन चरया है, तो लड़की वो सारा कुछ अपनाती है और अगर लड़की सोचे कि मैं सिर्फ अपने husband के साथ ही link रखूँगी और husband सोचे मैं सिर्फ अपनी wife के साथ ही link रखूँगा, दूसरों के साथ नहीं link रखूँगा तो ये बहुत ही एक narrow definition है हमारे family system की क्योंकि हम जब देखी रिष्टे में बनाते हैं, रिष्टे बनते हैं हमारे रिष्टा सिर्फ प्रेमियों का नहीं होता माता-पिता का भी होता है, हमारे भाई-बेहनों का भी होता है हम कहते हैं वसुदेव कुटुम्ब कम, हम कुटुम्ब की बात करते हैं तो रिष्टा कभी भी दो व्यक्तियों पे नहीं होता, रिष्टा हमारे परिवार में आप भी देखते हैं हमारे जब परिवार में, घर परिवार में शादी होती है तो हमारे परिवार वाले सब इकठे आते हैं Western civilization की तरह नहीं है कि हम बाहर जाएं और शादी करके हमारा काम हो जाए हमारे परिवार इकठे जुड़ते हैं एक दुसरे में मिलाप होता है हम बहुत सारा चीज इधर से प्यार उधर से प्यार एक दुसरे को देते हैं तो इसी से ही हमारी जो main foundation है हमारे प्यार की बनती है कि व्यक्ति को हम अपने जीवन में नहीं अपने परिवार में भी लेकर आते हैं जी और इसी में जैसे परिवार की हम बात कर रहे हैं तो परिवार होता ही है एक दूसरे को एक support करने के लिए क्योंकि कभी होता है कि बच्चों को क्योंकि आप एक nuclear family में है तो आप सारे काम खुद मिलकर नहीं कर सकते हो तो कहीं न कहीं परिवार एक supporting system बन जाता है आपको जो सहायता करता है आगे बढने में कि वो आपके बच्चे का भी धिहान रगता है ताकि बच्चे को वो पूरा nurture वो प्यार मिल सके ताकि वो परिवार में बढ़ा हो सके और उसको समझ आए कि हाँ ये है परिवार में साथ रहने का और कितने फाइदे हैं साथ रहने के कि कोई बिमार होता है तो कोई और देख सकता है हना काम कोई और कर सकता है खाना कोई और बना सकता है तो परिवार के साथ रहने में हमें बहुत कुछ सीखने को मिलता है और मैं कहूंगी जो प्यार हम देख रहें वो प्यार की डोस भी डबल हो जाती क्योंकि जितने परिवार जने होंगे उतना ही आपको वो प्यार देंगे तो परिवार एक नीव के जैसे है अगर आपकी परिवार के साथ आपकी जड़े स्ट्रॉंग है ओवेसली तो फिर जो आप उसके उपर बनाएंगे वो बढ़ता ही जाएगा बिल्कुल सर माँ आगे चर्चे करेंगे लेकिन अगली दर्शिक हमारे साथ है उनसे बात करेंगे हलो हलो जी नमसकार बहुत स्वाधत है आपका नाम बताईए अपना मेरा माम रा पहले गरवालों ने बत्री साल तक तो अपनाया ने था फिर उसके बाद अपनाल भी लिया उसके बाद मतलब मारे होजबन वाइक के अंदर बन भी नहीं है राते तो हम कठे ही हैं मैं खुछ बिजनस करती हूं और बोटीक कि लाती हूं मगर रह कठे रहे हैं क्योंकि बच बच्छी साल से को अरलेशन भी नहीं है मेरा उनके साथ उनकी लाइव में कुछ और हुआ था तो मैं उस वज़ा दिया था मैं कि या तो वहां रख लो या मेरे से रख लो उनकी गल्फ्रेंटी तो उसके राद अथा इतना गुस्ता इतना गुस्ता मैं तलब आपर मैं तल तो देखिए अगर आप किसी रिष्टे में जब हम आते हैं और ऐसा रिष्टा जो बहुत नजदी की रिष्टा है जैसे हस्बन वाइफ का हम कहें तो अगर हम इस रिष्टे में आ रहे हैं तो किसी कारण वर्ष आए हैं हम इस रिष्टे में और इसके पीछे का कोई कर्म ह है हमारा तभी हम पूर्व जनम में कुछ रहा था तभी हम यहां पर आए हैं इस रिष्टे में तो अगर आप इस रिष्टे में है तो सबसे पहले आप अपने पे ध्यान दीजें कि मुझे इस रिष्टे से क्या सीखना है क्योंकि जब तक आप सीखेंगे नहीं चाहें आप इस इंसान के साथ रहे या ना रहे वह आपकी चॉइस है पर जब अगर आप आगे भी अपना जीवन को व्यतीत करेंगे तो यह पाटर्न जो है चलता रहेगा ये तब तक चलता रहेगा जब तक हम इससे सीखेंगे नहीं, जब तक लेसन नहीं सीखते, तो आप देखी कि अगर आप इस रिष्टे में आए हैं, अपने हस्बिन के साथ आई हैं, तो मुझे इस रिष्टे से क्या सीखना है, सबसे पहले तो उस पर ध्यान दीजे, दूसर अपने आप से करें, अपने सक्षम रहें, तो शायद ये सिखाने आया था, शायद वो धैरे सिखाने आया है, तो वो आपको देखना है कि ये लेसन मुझे क्या सीखना है, उस लेसन को अपने जीवन में उतारिए, और फिर देखिए कि हाँ, अगर आप ध्यान नहीं कर रह तो वो आपके अंदर शक्ती भी आएगे उस चीज को आगे कहने की तो आप वो देख सकते हैं कि ध्यान करना शुरू करें 40 दिन फिर देखें कि मेरे अंदर से क्या अनुभूती आ रही है इस रिष्टे को मुझे कैसे आगे लेके जाना अगर नहीं भी लेके जाना तो आप पती से खुल कर बात करें इस बारे में हाना देखिया हम सोचते हैं अंडर दे कार्पेट हम चीजों को रखेंगे तो वो अपने आप ठीक होती जाएंगी वो नहीं होगी जब तक हम उसका सामना नहीं करेंगे तो आपको ओपनली अपने पती के साथ बैठ कर इस रिष्टे के बारे में बात जरूर करनी चाहिए कि हम कैसे देख रहे हैं क्योंकि आगे बच्चे इंवॉल्वड है और आप इतने साल आपने निकाल दिये तो बच्चों पर भी उसका effect आता है देखी क्योंकि मस्मी पापा बच्चे के लिए role model है तो वो जैसा आपका रहेगा रिष् हो कर रही है देखिए तो बिना खुश रहे के तो वो ना रहने के बराबर है अगर नहीं रहना तो खुल कर कह सकते हैं पर मैं यही दो चीज पर फोकस करूंगी कि आप सीखें पहले इस रिष्टे से क्या आपको यह रिष्टा सिखाने आया है दूसरा ध्यान शुरू करिए और तीसरा अपने पती से खुल कर आप इस रिष्टे के बारे में बात करिए जी रानी जी मैं आपको यह भी कहना चाहूंगा कि अक्सर जो हमारे जीवन में मुश्किल रिष्टे होते हैं जो कठिन रिष्टे होते हैं वो जो हमें दुश्मन लगते हैं इस धर्ती पर हमें दुश्मन लगते हैं वो वास्तव में हमारे बहुत अच्छे रिष्टे होते हैं हमारे आत्मिय स्तर पर क्यूं क्यूंकि उन्हीं लोगों से हम सीख कर अपने जीवन में प्रगती का मार्ग पाते हैं आपको भले ही वो यहां पर दुख दे रहे हैं पर आपके साथ उनकी बहुत अच्छी दोस्ती है उस आत्मिय स्तर पर उन्होंने आपके लिए एक टफ रोल लिया ताकि आप इस धरती पर अच्छे से सीख पाएं और अपने लाइफ के लेसन को कम्प्लीट कर पाएं इस चीज पर ध्यान दे और अपना सीख जैसे शुबांगी ने कहा कि अपन सकते हैं सबीद्न के साहर के साजब totा एक वर् हमें कुछ न कुछ वो सिखा कर जरूर जाता है कूछ न कुछ समझा कर जरूर जाता है तो आशा करते हैं कि आज आपके जिवन में कोई भी प्रप्रॉब्लम ना आए कोई भी कोई भी प्लैसche recruiting पर नुर सकते हैं और कर सकते हैं आपके रिष्टे में कोई भी परिशानी है तो उन परिश्वानियों को दूर करने के लिए आप कौन कर सकते हैं मैं आप दोनों से मेरा यह सवार मेल फीमल दोनों के जो सूच होती है वो अलग होती है पच्छी साल का एक रिलेशनशिट और उसमें और भी लव मैरेज और जिब उसमें धोका मिलता है या फिर किसी के साथ कुछ भी गलत होता है तो अब्सी बात है जो सामने वाला परसन उस इस उसे बाहर ही निकल पाएगा चाहूंगे पहले आप बताएं फिर आप बताएं देखिए अगर धोका मिल रहा है उनको किसी रिश्टे में उनको देखने की जरूरत है कि वो धोका जैसे हमने पहले कहा कि वो अभी हमें लग रहा है दोका बट उसकी जड़ कहीं न कहीं हमें सामने अभी वो दिख रहा है दोखा कि इसने मुझे दोखा दिया पर उसका जड़ नहीं पीछों हमें देखने का जरूरत है तो पीछे देखिए की दोगा सबसे पहले तो अपने आप से परश्ण करें ये दोप्रश्ण करीं कि सबसे पहले क्या मैं अपने आपको दोख देती हूं कभी-कभी हम अपने आपको भी धोका देते हैं जो हम कहना चाहते हैं जो हम करना चाहते हम वो करते नहीं अपनी बात को नहीं कहते हैं तो कहीं नहीं हम सेल्फ क्रिटे किया अपने आपको ही वो धोके में रखते हैं कि ऐसा होता है दूसरा अगर लोग आपको वो तो उसका कारण देखिए कि पीछे ऐसा कुछ ऐसा हुआ था या आपकी विचारधारा ऐसी बन गई है कि जब हम मैं किसी पे जाधा ट्रस्ट कर लेती हूँ या अपनी बात किसी को खुल के बता देती हूँ तो वो गलत इस्तमाल कर लेते हैं उसमें धोका दे देते हैं तो क्या है कहीं न कहीं विचारधारा मेरी बनी हुई है तो कि रिष्टे क्या हैं एक प्रतिभिम्भ है तो जैसे आपकी अंदर की स्थिती होगी वो वैसा ही बाहर आपको वो प्रतिभिम्भ दिखाएगा तो अगर धोका बाहर से मिल रहा है, कहीं न कहीं उसका एक छोर मेरे अंदर भी है, तभी वो बाहर से मुझे धोका मिला है, तो उसके धोके के बहुत सारे कारण जैसे मैंने कहा है, क्योंकि हमारी विचारधारा होती है, कि अगर मैंने बच्पन में ऐसा सुना है, कि जो लव म बनाई है कि love marriage में अभी तो तुम्हें प्यार दिख रहा है तुम blindly उसके तरफ जा रही हो पर आगे जाके देखना तुम्हें धोका मिलेगा तो वो कहीं न कहीं हमारी चेतना में वो रह जाता है और अभी हम चाहिए चेतना में consciously उसे सोच नहीं रहे हैं पर वो subconsciously मेरे अंदर डल गया है कि वो दोका मिलता है क्योंकि व Shiv अंदर डल गया है तो वो मुझे फिर बाहर भी अनुभव होने लगता है अगर आप अंदर से उसको ठीक कर लेंगे बाहर वो दिखेगा य arrest कि प्रतिभिम वही दिखाता है जो आपके अंदर है कि मैं तो सिर्फ आपको यह चीज़ बताना चाहूंगा जैसे मैं मेरा 25 साल के रिलेशन्शिप की बात करी अपने लिए पार्टनर डिसाइड करना एक बहुत इंपॉर्टन्ट स्टेप है हमारी लाइक का एक इंपॉर्टन डिसीजन है और किस तरह से इस दिसीजन को लिया जाता है वो भी नाज़िकरता है जैसे पॉर एक लड़की की अगर अपने पिता से नहीं बनती और उसे लगता है कि जब मेरी शादी होगी मेरा पिछा छूटे के लिए दूसरी सिच्वेशन का सहारा लेते हैं और बहुत बार जैसे हम देखते हैं कि हमारे जो लव मैरेज के डिसीजन भी होते हैं वो सिर्फ एक फिजिकल अट्रैक्शन पर बनके रह जाते हैं कि मुझे कोई दिखने में कोई बाहर-बाहर की चीजों को देखकर ही हमे यह अच्छा है पर जैसे कि मैंने कहा कि लाइफ का बहुत इंपॉर्टन डिसीजन है शादी का अपना जीवन साथी चुनना तो अपने जीवन साथी को जाने और वो तभी जान सकते हैं जब आप खुद को जाने ऐसा नहीं हो सकता कि मैं दूसरे को पूरा टटो जब तक मै अपना conscious अपने आपको जाने तभी लाइफ के चीज़ें consciously ले सकते हैं और अगर अंत में किसी situation में आप अटक दी जाते हैं जैसे आपको relationship में कोई ऐसे challenges आते भी हैं पहली चीज ये जान लीजिए कि कोई भी चीज बिना reason आपकी तरफ नहीं आएगी वो इसलिए आई है क् कि आपका उससे लेंडेन है क्योंकि आपको उससे कुछ सीखना है तो अगर आप इस चीज़ पर तयार रहें तो आप बहुत सारा काम अपने लिए कर सकते हैं दूसरी चीज अगर मैंने अपने जीवन साथी आज से 25 साल पहले चुना उस 25 साल जब मैं उसको चुन रहा था म मुझे अपने आपको एक प्रश्न करना चाहिए यह है प्रश्न करना चाहिए कि आगे आने वाले समय में यह वैसा नहीं रहने वाला जैसा आज है यह व्यक्ति बदलेगा अपनी वेश-भूशा से भी बदलेगा अपने शरीर कदकाठी से किसी भी तरीके से इसका अपियर इन सारी चीजों के आते हुए भी यह जानते हुए भी यह व्यक्ति बदलेगा क्या मैं तब भी इसको प्यार करूंगा यह प्रशन आपको पुछना चाहिए क्योंकि अगर यह प्रशन का उत्तर सही है कि हां मैं करूंगा तो आप जीवन के हर ठिकन थिन को पार कर जाएंगे आप जीवन की हर मोड को इतनी सुन्दरता से निकल जाएंगे क्योंकि आपका एक दूसरे के साथ डूटल एक्सेप्टेंस है आप उसको वैसे ही देखते हैं जैसे आपने पहले दिन जिस दिन रिष्टा हुआ तो आज भी उसे वैसा ही देखें तो यह कॉंशियस स्टेप को कोई एक दिन होता है हर दिन वह प्याहर करते हैं लेकिन आज के दिन आपके रिष्तों में आप मधूरता कैसे ला जानना चाहते हूं कि मेरी लाइफ में प्रॉब्लम है जासे यह कारिकरम चल रही है रिस्तों की बारे में तो एक पार्टनर नहीं है इस भार्टी पर इनहीं है तो कोई क्या ऐसा भी चुन कर ला सकता है जो साधी जैसा पर्भित्र बंधन होता है वो साधी करता है और जाते एक परसन छोड़के उसको चला जाता है कारण चाहे जो भी हो तो जी जुली जी ऐसा बिलकुल होता है जीवन की जो भी परिस्थिती बनती है हमें कठीन लग सकती है पर वो अपने आप नहीं यहां पर आती अगर मैं आपको थोड़ा सा आपके सोल स्क्रिप्ट के बारे मे समझाओं तो यह जो हस्बेंड हैं आपके और आप आप दोनों के बीच में एक कॉंट्राक्ट हुआ है एक जिसे हम कहलें कि धरती पर जब हम कोई काम करते हैं जैसे रेंट अग्रिमेंट बनता है हमारा कॉंट्राक्ट बनता है उसके अंदर फर्स्ट पार्टी सेकिंड प अपने आपको लेकर जाना और उन्होंने क्या लिखा है कि मैं आपको इस तरह से छोड़के जाऊंगा और उसके बाद आपके पास दो रस्ते होंगे दो रस्ते क्या होंगे कि यहां आप कंप्लेंट करते जाओ और यह कहते जाओ कि ऐसा मेरे साथ क्यों हो गया यह बड़ा दुख वाला विशे है और अपने आपको शिकायत के रस्ते पर लिख़ता है दूसरा रस्ता जो आपके लिए इस कांट्रैक्ट में लिखा हुआ है वो ये है कि इस चीज को इस चीज के होने के बाद भी आप उस चीज पर ध्यान दीजिए कि मैं अपने लिए सक्षम हूँ मैं अपने लिए भरपूर हूँ और मैं आगे अपने जीवन को बहुत सुचारू अवस्था से चला सकती हूँ जैसा चलना चाहूँ वैसे चला सकती हूँ अपनी शक्टी का मार्ग चुनिए क्योंकि ये वाला रस्ता आपको सशक्ट बनाएगा आपको इमपावर करेगा तो रस्ते दो हैं सुज़ाव आप दोनों के लिए हैं इन दोनों में से आप कोई भी रस्ता चुन लीजिए जो आपको लगता है कि आपके आत्मा के उत्थान के लिए चाहेगा एक जहाँ पर आप शिकायत कर रही है कि ऐसा क्यों हुआ दूसरा जहाँ आप शिकायत नहीं कर रही है अपने जीवन को अपने हाथ में लेकर आगे बढ़ने का प्रयास करो膩 और मुझे आशा है आप दूसरा रस्ता चुनेंगे क्योंकि वो आपको आपकी प्रागर्पी जिवावने कर जाए हमारी शुक कामना है वही है कि हमें लगता है कि ये चुनौती है बड़ चुनौती के अंदर एक आशिरवाद भी छुपा होता है जो आगे जाके हमें समझ आता है जब हम इस रस्ते पे शायद ये चुनौती आई है कि आप अपने आप से जुड़ पाए अपने अध्यात्म के रस्ते पर जुड़ पाए तो ये आशिरवाद ही मिला है अभी हमें लगेगा कि ये आशिरवात कैसे हो सकता है कि मेरी जिन्दगी खराब हो गई वो मुझे छोड़के चले गए पर उन्होंने आपको साहता करी है कि जम मैं जाओंगा तब तुम जीवन के बारे में अपने आप से जुड़ोगी इस रस्ते पर चलोगी और अपनी शक सायतों को ड्रॉप करकर अपने जीवन को अच्छे से जिएंगी इसमें आपके हस्बिन भी बहुत खुश होंगे ये देखकर तो मैं आशा करती हूं कि आप जो आपके लिए सही हो जो आप चुने वो आपके लिए सही हो और आप इस रस्ते पर चले जी जूले जी तो जो ढूरी हो है जो भी आपके मन में सवाल है आपने वों सवाल दी कि ये आपकी जर्नी है एक रास्ता है कि सब緊ए कशल डी ये आपकी लिए आपकर लोगी मैं कैसे चलना है जीवन को क्या समगन कैसे समझना के रास्ता को आफ को भुशु चुनना है आशा करते हैं कि आपकी लाइट में कोई भी समस्या, कोई भी परेशानी कभी ना आए सर मैम आप दोनों से ही मेरा सवाल कई बार देखा जाता है कि रिष्टों में बहुत ज़्यादा खटास होती है तो क्या हम अध्यात्म के मार्क पर चलकर या फिर मेडिटेशन से उस खटास को दूर कर सकते हैं इसके बारे में जाना चाहूं है तो बिल्कुल क्योंकि देखिए जो भी खटास या जो भी चैलेंज या प्रॉब्लम ले लीजे क्योंकि हमारा दृष्टिकोन क्या रहता है जब भी कोई चैलेंज या प्रॉब्लम आता है हम बाहरी उसको उसका उत्तर ढूनने में लगे रहते हैं और वो बाहरी उत्तर शायद हमें मिलता भी नहीं है कभी कबार पूरा जीवन भी निकल जाता है यह अगर मिलता है तो दूसरों की अनुभवों से मिलता है हमें लगता है जो दूसरे कहेंगे वो कहेंगे शायद ये करके देख लीजे इससे ठीक हो जाएगा पर हमें फिर भी वो नहीं ठीक होता है तो मैं कहूंगी अध्यात्मिक्ता क्या है? अध्यात्मिक्ता यह है क्योंकि प्रश्न भी देखे, चनौती भी आपके जीवन में आई है, आपके प्रश्न भी आपके भीतर से आए हैं, तो उत्तर भी कहीं न कहीं आपी के भीतर है, वो अनुबूती भी आपी के अंदर है, क् आप सक्षम है जो प्रश्न जैसे हम कहते हैं ना कि ताला जो बनता है बिना चाबी के नहीं बनता तो हर प्रश्न का हर उत्तर है पर वो उत्तर आपी के भीतर है तो अध्यात्मित्ता आपको ये शक्ती जो आपके भीतर किये वो जागरुक करती है ताकि आप जागरुक रहें कि मेरे भीतर चल क्या रहे, क्या भाव आ रहे, क्या ये चुनौती मेरे डर के कारण आई है, क्या मैंने ऐसी विचार धारा बनाई है जिसके कारण ये चुनौती का मैं सामना कर रहा हूँ, तो ये बहुत clarity आपको अध्यात्मिक्ता लाता है, तो बिलकुल हर चुनौती को साम करना अध्यात्मिक्ता सिखाती क्योंकि भारी बहुत क्या कहेंगे, मत सोचो इसके बारे में, दबा दो या इससे भाग जाओ कहेंगे, पर अध्यात्मिक्ता प्राती कहती है, उसका सामना करना, व्योंकि सामना करकर ही आप उस अभाण पो का learning को खतम कर सकते है या डिसौन कर सकते हैं तो बहुत जलूरी है मैं कहूंगी ध्यान या अध्यात्मिक्ता के रस्ते पर आना तो जैसा कि शुभांगी ने कहा कि meditation हमें क्या करता है बीतर से strong बनाता है हम कई चीजों को छुपाने की कोशिश करते हैं और अध्यात्म हमें ये सिखाता है कि अगर मेरे जो बाहर की स्रिष्टी है वो मेरे ठीथर की स्रिष्टी से बनती है अर्थात अगर हम अपने वेदों की बात करें वेदों में लिखते हैं यत्त पिंड तक्त ब्रह्मांड यत्त पिंडे तक्त ब्रह्मांड है यानि कि जैसा पिंड होगा वैसे ब्रह्मांड होगा मैं पिंड हूँ और मेरे आसपास की जो स्रिष्टी है वो ब्रह्मांड है तो जैसी मेरे अंदर की स्रिष्टी होगी वैसे ह ये मेरे बाहर की सुष्टि होगी, हमें ध्यान क्या करता है, हमें बाहरिये मुखी से अंतर मुखी दनाता है, अपने अंदर देखना सिखाता है, कि अगर मेरे जीवन में ये परिस्थिती आई है, ऐसे व्यक्ति आए हैं, जो मुझे पीडा दे रहे हैं, या मुझे बार बार दवा रहे हैं तो उनका जो सुझ्धान है वो अपने अंदर देखने के लिए कोशिश करता है ये देखने का प्रयास करता है कि ऐसी परिस्थितिया मैंने अपने जीवन में क्यों आम अंत्रिक पी इस चीज़ को हम अंदर से देखता है और जब आप इन चीज़ों का उत्तर से जानते हैं तो आप प्रगती करते हैं आपका रहता और रिष्टा हर रििश्था हमें क्या सिखहना चाहता है खुड से इस श्हुत हैं भले मुझा लगे मेरा माता-पिता के जातरे रिष्था है या मेरे हस्बन मौइप का पर वो सारे ही प्रतिविंबा है मेरा खुद के साथ कैसा रिष्टा है और ध्यान हमें अपने अंदर जाने की यही रस्ता दिखाते है तो सार आज वैलेंटाइन डे हैं बहुत सारे लोग जो है वो आपके लिए बना है कैसे पता किया जा सकता है तो सबसे पहले देखिए कि जिसके साथ आप शादी करने वाले हैं वो अपने माता पिता को कैसे ट्रीट करते हैं सबसे पहली चीज़ क्योंकि जैसा व्यक्ति अपने माता पिता को ट्रीट करता है तो वो क्या होगा वो उसक एक software की तरह हैं जो सब जगा replace होगा हर रिष्टे में बले ही मैं boss के साथ बात करूँ अपने superior के साथ बात करूँ बले ही अपने husband wife की बात करूँ बले ही अपने बच्चों के साथ बात करूँ वही template cut copy paste होगा बाकी सारे रिष्टों में तो अगर व्यक्ति अपने माता-पिता के बारे में अच्छे से बात करता हैं उनके प्रती respectful है मैं यह नहीं कह रहा हूँ कि माता-पिता के प्रती उनकी हर रजमंदी दें अपना हर हाँ हाँ कहें हर चीज में जो भी हो कहें आप उनको मान जाईए यह नहीं मैं कह रहा हूँ कि अगर वो ना भी कहें पर अपने मा क्योंकि वो व्यक्ति, जैसे आप बिग बॉस देखते हैं, बिग बॉस में लोग तीन महीने के लिए एकठे रहते हैं, तो कोई भी अपना मास्क जादा देर तक नहीं पैन के रह सकता, अपने आपी जो उसले उनके असली रंग होते हैं, वो बाहर आ जाएं, ठीक उसी प्रक अपने आप उतरने लगेगा, और तीसरी चीज, कि कौन व्यक्ति मेरे लिए बना है, यह याद रखें कि आपकी जो स्मंदन है, आपकी जो उर्जा है, वो आपके पार्टनर को मैनिफेस्ट करती है, तो अगर मैं खुद ही एक लोग एनरजी में हूँ, तो मैं एक्सपेक् अगर मैं किंग हूँ, तभी मुझे क्वीन मिल सकती है, अगर मैं प्रिंट हूँ, तो मुझे प्रिंसेस मिलेगी, किंग और प्रिंस में क्या आंतर है, लेवल जी viity अपट जीवन के अनुभवों को किस द्रिश्टी से देखते हैं, आप जीवन में अगर कंप्लेंड करते जाते हैं, blame करते जाते हैं, guilt करते जाते हैं, यानि कि आप Prince Consciousness में हैं, पर अगर आप जीवन को एक positivity से लेते हैं, अपनी responsibility उठाते हैं, life को grace मान के जीते हैं, life को सोचते हैं कि जो आ रहा है उसको मैं बहुत अच्छे से experience करूँगा, आप King Consciousness में हैं, कुछ हद तक हम सोच सकते हैं, पर उस चीज़ के बाद अपनी उर्जा पर काम करना ना भूले, क्योंकि आपकी ही उर्जा आपकी पार्टनर की उर्जा को attract करेंगे, इसलिए कहा भी जाता है कि अगर आपको राजा या रानी बनना है, तो अपने पार्टनर को राजा या रानी की तरह ट्रीट किया जाए, या उनको उस तरह से देखा जाए, तभी वो आपको उस तरह से ट्रीट करेंगे, चलिए, अगले दरुश्यक हमारे साथ जुट चुके हैं, बात करेंगे, हलो, अपना, या रिदिमा जी, पताएं क्या जाना चाहते हैं, अपनी मैम और पफिसर को, ये, तो मेरा ये सवाल था कि, मेरे भी रिष्टे में बहुत चैलेंजेस हैं, और मैं दो साल से ध्यान कर रही हैं, और मैं चाहती हूं कि मुझे उन सवालों का जबाब मिले, मैं सुन तो रही हूं कापी सालों से ये सब सीजे की, हमें अपने भीतर से ही जवाब मिलेगा अपने सवालों का, लेकिन मैं मुझे जवाब नहीं मिल्दा कुछ भी खुल के जवाब नहीं मिल्दा, मुझे लगता है कि क्या मैं मेडिटेशनी सही तरीके से नहीं कर रही हूँ क्योंकि सेवा में हूँ तो मेरे लिए क्या जवाब है आपका देखिए रिदिमा जी मैं समझ सकता हूँ आप दो साल से ध्यान कर रहे हैं और आप कुछ उत्तर पाना चाहते हैं अपने प्रश्णों के जो आपको सही तरीके से नहीं मिल रहे हैं तो यहाँ पे मैं सिर्फ आपको एक चीज कहना चाहूँगा कि आप जो पाना चाहते हैं उस चीज को छोड़ दीजिए expectations को drop कर दीजी क्योंकि हमारी expectations क्या होती है हमें बादा बनती है हम जिस जगा पर जाना चाहते हैं उसमें बादा बनती है क्योंकि आप एक तरहां से किसी उत्तर को पाना चाहते हैं जरूरी नहीं है कि आपको जो higher energy है, higher consciousness है उसी तरीके से आपको उत्तर देना चाहिए तो इस conflict को खतम करने के लिए प्लीज अपनी expectations को छोड़ें क्योंकि अध्यात्म में, meditation में हम without expectations जाएं तो हम ज़ादा benefit अपनी life में लेकर आते हैं ये मैं आपको बता देता हूँ कि अगर आप थोड़ा सा intense meditation करें अगर आप एक घंटा regularly अच्छे से ध्यान करें intensity में बैठें और प्लस expectations छोड़ कर बैठें कि मुझे कुछ पाना है कुछ उत्तर जानना है इन चीज़ों को छोड़ कर बैठें तो आप definitely बहुत जल्दी ही अपने प्रश्णों का उत्तर पालें जी तो रिदिमा जी आशे करते हैं कि आपके मन में जो भी सवाल था कि क्यों आपको आपके सवालों के जवाब नहीं मिल रहे है वो जवाब आपको मिल गया होगा जब भी बात की जाती है शाधी की तो कही ना कही इक fear जो है वो हमेशा मन में रहता है वो होता है divorce का fear अगर हम शहरों की बात करें तो शहरों में 7% और अगर हम गाओं लिखाद की बात करें तो वह 1% जो है डिवाउस के chances होते हैं ऐसा क्यो होता है मैं पहले आप बताएं जी तो देखिए शहर में अब मैं कोऊंगी ये बहु कभी decision आवेश में ले लेते हैं, हाना अब हमारे अंदर उतने patience ही नहीं है चीज को समझने के लिए, जैसे 6 महीने में अपने case studies में देखा है कि 3 महीने अभी शादी को हुए और वो डिवोर्स फाइल कर रहे हैं, 6 महीने हुए हैं, डिवोर्स फाइल कर रहे हैं और बहुत छोटी-छोटी चीजों पर यह होता है, क्योंकि अब हमारा समाज इतना comfort कह लीजिए या कह तो रहे हैं कि हमारा विकास हो रहा है, हम आगे भढ़ रहे हैं, पर literally हम आगे भढ़ रहे हैं, वो मैं नहीं कह पाऊंगी, शायद हम पीछे की और जा रहे हैं क्योंकि यहां पर इतना competition है और हम इतना compare करते हैं, क्योंकि उसकी शादी में देखो इतना पैसा है, उसके comfort दे रहे हैं, उसका husband इतना shopping करा रहा है, मेरा नहीं करा रहा है तो क्या है हम अब इतने जादा compare करते हैं तो हम ये decision आवेश में आकर ले लेते हैं कि हमें इस विश्टे में नहीं रहना है ये एक कारण हो सकता है दूसरा कारण ये होता है कि अब हम जैसे पहले कहते थे कि अब जिस culture में हम रहते हैं कि वहाँ पे आदमियों को उपर और females को नीचे करा जाता है पर अब जैसे उल्टा हो रहा है अब females बहुत independent हो रही है और कहीं ना कहीं वो स्थ्री तत्वक से दूर हो रही है क्योंकि वह आदमी बनना चाह रहे हैं और उन्हें लगता है मैं आदमी बन गई हूं तो मैं सक्षम हूं मैं अपना घर चला सकती हूं प दोस्तों कि जब हम एक शादी में आते हैं एक union है क्योंकि हम ना मैं यह नहीं कहूंगी हम दोनों बराबर हैं या हम दोनों पुरुष और महीला आगे हैं एक दूसरे से कम हैं मैं कहूंगी हम दोनों अलग हैं दोस्तों यह समझना होगा कि पुरुष अलग है और महीला अल खाया, टाइम पर खाना खाया, मैं आपके लिए क्या बनाओ खाने के लिए, तो ये क्या है, इस ट्रेंथ है महिला की, और पुरुष के सवाल कैसे रहते हैं, कि तुमने टाक्स फाइल करा, तुमने आई टीर फाइल करी, बैंक में ये काम करा, तो क्या है, दोनों की फोते अल तो महिला घर बनाती है, एक एक बिल्डिंग को वो घर बनाती है, उसके अंदर ये सक्षम है, ये स्ट्रेंथ है उसकी, कि पैसे को वो कैसे यूटिलाइस करती है, उसको घर चलाना, और इतने पैसे में वो घर चला सकती है, और पैसे बचा भी सकती है उन पैसों में, ये कल आश्चाव तो कुम करें तुम क्यों नहीं कर तुम कियों करें रहा हम एंक अरेश नहीं यह थो से आप्सेट करूग तुम यहां से इसको ऐसे बना और भी और शें घूसरे के जरतous शादी में जाते, रिष्टे में जाते, तो मैं कहूंगी 90 to 95% डिवोर्स होंगे ही नहीं, तो कि आप समझ गए हो कि हमारा जो कोर है, महिला का कोर क्या है, प्यार है, अगर प्यार पे बात आ जाएगी, तो उसको लगता है सब कुछ वो छोड़ सकती है, पर प्यार नहीं, अगर आप बिजी जितने भी मर्जी हो दिन में, दो मिनिट आप उससे प्यार से बैठ के बात करिए, कि कैसा रहा तुमारा दिन, तुम्हें कोई दिक्कत तो नहीं हो, सिरफ ये दो प्यार के बोल, वो अपनी सारी दिक्कते भूल सकती है, और जो पुरुष का कोर होता है, वो होता है आजादी, फ्रीडम, अगर महिला उसकी फ्रीडम को कंट्रोल करेगी, वो आदमी दूर जाएगा, अगर आपको होगे नहीं, तुम्हें अपने पुरुष दोस्तों के साथ नहीं जाना, या मेरे बिना तुम घूमने नहीं जा सकते, तो क्या है, वो पीछे होग जितना फ्री छोडेंगे ना, वो आपके पास अपने आप आएगा, जितना आप उसको बांध कर रखेंगे, वो उससे दूर जाएगा, तो ये बहुत ज़रूर है, अगर आप ये कोर ध्यान रखे, महिला का प्यार और पुरुष का फ्रीडम, कोई जगड़े ही नहीं हो सक अगर इस पर हम काम कर लेंगे, तो मैं कहूंगी जो ये 7% है, वो 0% हो जाएगा, जिए, एक शब्द है वेडिंग और एक शब्द है मैरिज, ये दोनों में अंतर है, वेडिंग क्या है, आज मेरी वेडिंग है, जो छोटे स्पैन के लिए चलता है, हम अपनी वेडिंग के लिए बहुत एक्साइटिड होते हैं, क्योंकि हम नए कपड़े पहनेंगे, हम एक वेडिंग में जाएंगे, अच्छा खाना खाएंगे, डीजे करेंगे, और प्री वेडिंग शूट भी करेंगे, ये सारी चीज़ों को हम बहुत एक्साइटमेंट से लेते हैं, पर जो मै मैरेज एक कमिटमेंट का इंसिटूशन है दूस्ते, क्योंकि हम वेडिंग के लिए तो बहुत एक्साइटिड हैं, पर क्या हम एक्साइटिड हैं मैरेज के लिए, क्योंकि वेडिंग के बाद मैरेज में हम स्लिप करेंगे, तो वो चीज़ कमिटमेंट मान देगे, और कमि वाइफ दोनों को अपनी अपनी personal responsibility लेनी चाहिए, अपनी emotional mental state पे काम करना चाहिए, वाइफ अपना emotional mental state पे काम करे, तब ही दोनों व्यक्ति खुश, अपने आप में खुश हो के, शादी इसलिए नहीं की जाती कि कोई व्यक्ति मुझे खुश रखेगा, मेरी शादी मेरे को खुश रखने का बोज शुभांगी पे नहीं है, या शुभांगी को खुश रखने का बोज मुझ पे नहीं है, मेरी खुशी का बोज मुझ पे है, शुभांगी की खुशी का बोज खुद पे है, जब दो खुश व्यक्ति कठे आते हैं, तो संसार में तो मैं इंब एक सवाल यह भी होता है कि हमें के लिए रिलेशन्शिप में है दिखाने के लिए हम बहुत कुछ है लेकिन अंदर में जीवन जीना है हमें पुरी बात नहीं है हमें जरूर जीना चाहिए problem actually कहां पे आती है जब हमें लगता है कि या हम ये कर सकते हैं या हम वो कर सकते हैं this or that की situation हम create करते हैं पर मैं कहूंगा कि life this or that की situation के इलावा हमारे middle path में चलती है आप दोनों चीजे सक्षम कर सकते हैं आप अपने ध्यात में भी चला सकते हैं और आप अपने घर का भी ध्यान रख सकते हैं आप दोनों चीजें बहुत इकठे से चला सकते हैं अगर आप इस possibility के प्रती open है अगर आप इस possibility के प्रती closed हैं तो ऐसी possibility फिर आप manifest ही नहीं कर सकते हैं तो open रहे middle path में अपने आपको बताएं कि मैं spiritual life भी जीऊंगी और साथ में अपने physical responsibilities को भी complete करूँगी क्योंकि ये दोनों ही एक दूसरे के रूपक हैं जैसे सिख्य के दो पहलू होते हैं अलग नहीं हो सकते दोनों एकठे चलेंगे तब ही हमारे अंदर खुशी आएगी हमें आनंद प्राप्त होगा और life में एक संतोष का अनुभव उगा जब दोनों एक अठे चलेंगे अगर मैं केवल अध्यात में करता जाओँगा तब भी मुझे संतोश नहीं आयेगा अगर केवल भास्टिक भास्तिक जीवन करता जाओंगा तब भी मुझे संतोश नहें आवेगा दोनों को क्वाद बहुत स्वागत है नाम बताया अपना है मैं नी बोल चिए नीव जी कहां से बात कर रही है मैं अब कर दो कुछना जांगी जिसकन एंडर वाइप कर मेरा कुछ देखिये में ही हैं जी मैं जो देफ़े ने ख़ी है घ्लावी से healthy अजी जी में घ्थार में त multipel आन डेखे जी ती तो फिर जान में भी मन नहीं लगता ना जी फिर वो गुष्टा बच्चों के प्रूत रता है तो देखिए अगर आपका गुष्टा कम नहीं हो रहा है आपको लग रहा है कि मुझे अपने हस्बेंट के प्रती गुष्टा है पर इसकी जो रूट्स है यह आपके बच्पन से आ रही है मैं आपको यह कहूंगा कि अगर आप अपने गुष्टे को कहीं न कहीं ट्रांस्फर्म करना चाहते हैं तो आप दो तीन प्रॉसेस कर सकते हैं चोटी-चोटी एक्ससाइज कर सकते हैं थोड़ा फिजिकल काम करें जैसे फॉर एक्जाम्पल अगर आपको अभी इ और थोड़ा चकर लगाईए चकर लगाईए यानि कि भाग के आईए थोड़ा दोड के आईए इसी चीज में अपने आपको फिजिकली इन्वेस्ट करिए घर में पोचा लगाईए बातरूम के शीशे साफ करिए थोड़ा अपने आपको फिजिकली इन्वेस्ट करें इस संक कोपी के ऊपर बहुत रगड़ के चलाएं इतना रगड़ के चलाएं चाहे कोपी फट जाए पर आपका गुस्टे का जो प्रेशर है उस तीस पर निकल जाए आप ऐसा कर सकते हैं तीसरा है थोड़ा पिलो लेके पिलो के साथ थोड़ा सा पंच करिए जैसे पिलो को हम गुसा निकाले वॉक करके या स्क्रेबल करके या पिलो को हिट करके ऐसा करने से फिर फंद्रा मिनट करने के बाद थोड़ा सा मेडिटेशन देखे और फिर अपने जीवन में वापे से आजाए आप दो हफ्ते करेंगे आपको अपने आप इस चीज़ में बहुत सुदार म हमारे। इस जन्म में हमारे साथ हैं क्या हमारा उन के साथ पासलयस में भी रिश्त को हम एक ग सुस्त किया हमें ना परत क 일श में कि हम एक दूसरे के सामने भी खड़े नहीं रह सकते हैं अच्छे वाले रिष्टे तो हम सब महसूस कर लेते हैं और उनको पचा लेते हैं पर ये जो रिष्टे जो हमें दुख देते हैं जो बहुत तीवरता तक हमें दुख देते हैं इनको हम पचा नहीं पाते हैं ये रिष पुराना ही पुराना रिष्टा हमारे साथ चला रहा है और इस समय में हम उस रिष्टे को लेकर आए हैं ताकि हम उस रिष्टे को प्रोसस करता है। इस रिष्टे में हैं कहीं न कहीं हो सकता है कि बी ने किसी पास लाइफ में एको वही किया हो जो वो महसूस कर रही है। अब इस लाइफ टाइम में उसने अपने लिए एक विवस्ता बनाई है कि दूसरे के जूते में कैसा महसूस होता है अब मैं वो फील करके देता है। इस कार्मिक एनर्जी को समझना शुरू करें लौफ कर्मा को सीखें थोड़ा सा जब इन चीजों को हम समझने का प्रयास करेंगे और हम थोड़ा सा दूसरे को द्वेश से रिलीज करें अपने प्रती अपने अंदर जो उस व्यक्ति के प्रती जो कटुता है उसको रिलीज करना तो दो तीन चीजें हो सकती हैं पहला कि अगर बी जैसे वाइफ अगर ये काम अच्छा कर रही है तो ए भी उसकी उर्जा से धीरे धीरे बदल जाएगा अगर नहीं बदलता तो वो दोनों यूनिवर्स उनको अलग कर सकता है एक सिचुएशन ये भी हो सकता है कि बी बहु कर जाएगा सर मैम आप दोनों एजा कपल भी बहुत सारे लोगों को इंस्पायर करते हैं और आज जिसे हमने चर्चवी की वेलेंटाइन दे पर रिष्टों को लेकर क्योंकि रिष्टों में बहुत ज्यादा खटास आ गई है आज के समय के अगर बात कि जाए तो भी आपन आज हमने बात की रिलेशन्शिप के बारे में कैसे हम रिष्टों में गहराई लेकर आ सकते हैं कैसे हम अपने रिष्टों को मधूर बना सकते हैं इसके साथ ही आप सभी को बता दो कि अगर आपके मन में अध्यात्म से जुड़ा कोई भी सवाल है तो प्रतेक गुरुवार शुक्रवार और शनिवार को शाम चार से पांच बजे तक आप अपने अध्यात्म से जुड़े सवाल हमसे पूछ सकते हैं हमारे कारिकरम हेलो पींसी में इसके साथ ही हेल्थ संबंदी कोई भी समस्य आपके जीवन में आ रही है तो प्रतेक शुक्रवार को शाम पांच से शे बजे तक आप कॉल कर सकते हैं और हेल्थ संबंदी सभी समस्याओं का समधान आपको हमारे कारिकरम डॉक्टर से पूछों में मिलेगा हमारे आज के इस कारिकरम में बस इतना ही हम आशा करते हैं कि आपके रिष्टे मधुर्ब बने रहे इसी उम्मेद के साथ हमें आप देखते रहें टीमसी हिंडी नमस्कार